फांसी में हो रही देरी और दोश्यों को बचाने वाली वकील इंद्राज जैसिंग के बयान पर क्या कुछ कहा निर्भया की मा और एक्ट्रेस कंगना रहनोते हैं ये भी आपको सुनाते हैं उस लेड़ी को उन लड़कों के साथ चार दिन जेल में रखो उनको रखना चाहिए उसको जरूरत है कैसी ऐसी ओरते होती है जिनको बड़ी दया आती है और ऐसी ही ओरतों की कोक से ऐसे निकलते हैं दैशी दरिंदे ये भी किसी के कोख से निकले हैं उनी के कोख ऐसी होती है जो ऐसा सोचती है जिनको सिंपतियात ये प्यार आता है इन पे दैशियों पे, खुनियों पे अलग-अलग पटिसन डाल रहे हैं हाई कोट में, सुप्रीम कोट में, लोवर कोट में तो कानून का मजाक बना रहे हैं जी तरह से 7 साल पहले निर्भ्या के जिन्दगी के साथ इनोंने खेल खेला था खुनी खेल खेला था मजाक बनाया था उसी तरह आज कानून के साथ मजाक कर रहे हैं High Court से लेके Supreme Court Lower Court तक कह दिया कि नहीं इस case को delay किया जारा हाई कोट ने यहां तक कह दिया कि जब सरकारी ओकिल ने कहा कि नहीं उनको 14 दिन का टाइम मिलना चाहिए फांसी 22 सारी को नहीं हो सकती है तो हाई कोट ने उनको फटकार लगाते हुए बोला कि अब तक आप कहां सो रहे थे धाई साल से कि आपका सिस्टम पटरी से उतर गया ह है और जो आपका सिस्टम काम कर रहा है वो कैंसर से ग्रिस्थ है तो हम तो समझ रहे हैं हम तो एक विक्टम है हमें समझ आ रहा है कि मैं साथ साल से कैसे किस तरह से अपने आपको खड़ा करके मैं लड़ रहे हूं लेकिन फाइनली पूरे समाज को पूरे सिस्टम को सरकार स से लेके कोट को तक पता हो गया है कि नहीं जो उनके वोकील हैं वो किस तरह से केस को डिले करने की कोशिस कर रहे हैं उनका पूरा का फोकस उसी पर है कि यो फांची को डिले करें